वैसे बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा ये क्लास टेन की आलोक भाग दो, जिसका भी बुक है, आप देख सकते हैं भोला राम की जू जो चैप्टर है, हम वहाँ से क्वेश्चन ले रहे हैं। final exam के लिए मैं सिलेक्शन करूँगा। देखिए अभी भी मेरा आठ दस साल हो चुका है पढ़ाते पढ़ाते, तो इतना एक्सपीरियंस हो गया है कि एग्जामिनर किस टाइप की क्वेश्चन देने की मतलब सोचता है। मतलब देखिए वो ऐसा नहीं कि फैक्चुअल डाटा दे देगा, वो बहुत कम ही देता है, आपकी थिंकिंग बेस्ड आंसर भी लिखने देता है एग्जामिनर। उसी बेस पे हम आज सिलेक्शन करेंगे कि भोलाराम की जीव में क्या इंपॉर्टेंट रहेगी। पहला क्वेश्चन जिस तरह था, ये डायरेक्ट डाटा था, अंदर से आप अगर अगर चैप्टर को अच्छी तरह पढ़े तो आंसर आराम से दिया जा सकता है। इस तरह के क्वेश्चन भी एग्जाम में दे, देखा गया है। भोलाराम के जीव के कितने दिन पहले देह त्यागी थी? भोलाराम के जीव ने कितने दिन? पाँच दिन पहले। इंपॉर्टेंट था। नारद भोलाराम का घर पहचान गए, मतलब कैसे पहचाने? माँ बेटी के सम्मिलित क्रदंत सुनकर। ठीक है, धर्मराज के अनुसार आंसर भी है यहाँ पे, आराम से देख सकते हैं आप, या स्क्रीनशॉट लीजिएगा या लिखिएगा, सो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बोर्ड क्वेश्चन थोड़ी सी से मैं छोटा कर दूंगा, कोई बड़ी बात नहीं है, तो वो भी आप रेडी रहे। धर्मराज के अनुसार नर्क में इमारतें बनाकर रहने वाले में कौन शामिल है? तो सभी ठेकेदार, इंजीनियरिंग, ओवरसियर सभी शामिल है। क्वेश्चन की बात करूं, बड़े साहब ने नारद को भोलाराम को दस्तावेज सॉरी दरख्वास्त पर वजन रखने की सलाह दी। यहाँ वजन का अर्थ क्या था? रिश्वत। रिश्वत के लिए ही ये एक्चुअली चैप्टर लिखा गया है। नेक्स्ट संक्षिप्त उत्तर में ये जरूरी था, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि भोलाराम का घर किस शहर में है, तो जबलपुर शहर में था। भोलाराम को सेवानिवृत्ति हुए कितने साल हुए थे, तो पाँच वर्ष हुए थे, ये भी इंपॉर्टेंट है। भोलाराम की पत्नी ने भोलाराम को किस बीमारी का शिकार बताया? देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। आप अगर मैं क्वेश्चन बैंक उठा के अगर दिखाऊं तो तब आपको शायद बिलीव भी हो जाएगा। तो देखिए अभी क्वेश्चन बैंक को दिखाने जाने से आंसर नहीं दे सकूंगा मैं, सो मैं चाहता हूं कि इसी क्वेश्चन आंसर में सिलेक्शन कर दूं, तो ये भी चाहिए। घ नंबर देखिए, भोलाराम ने मकान मालिक को कितने साल किराया नहीं दिया था? तो लगभग एक साल का किराया मकान मालिक भाड़े घर में रहते थे तो दिया नहीं गया था, एक साल का किराया। बड़े साहब ने नारद से भोलाराम की पेंशन मंजूर करने के बदले क्या मांगा? तो देखिए ये पेंशन मंजूर करने के बदले वीणा को मांगा था, तो उन्होंने दे भी दिए थे। ठीक है, अब सिलेक्शन की बारी आती है तो सिलेक्शन हम ये बोर्ड क्वेश्चन पे करेंगे। जिस तरह पहला क्वेश्चन था, पर ऐसा कभी नहीं हुआ, ये हमें नहीं चाहिए, एग्जाम में रिलेटेड इतना नहीं रह गए। हम ये क्वेश्चन पे फोकस करेंगे, यमदूत ने भोलाराम के जीव के लापता होने के बारे में क्या बताया, सो वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा, मोस्ट वीवीआई। यमदूत ने भोलाराम के जीव के लापता होने के बारे में कुछ इस तरह बताया। दयानिधान, दयानिधान, हे प्रभु दयानिधान, मैं कैसे बताऊं कि क्या हो गया। आज तक मैंने धोखा नहीं खाया था, पर इस बार भोलाराम का जीव मुझे चकमा दे गया। पाँच दिन पहले जब जीव ने भोलाराम की देह त्यागी, तब मैंने उसे पकड़ा और इस लोक की यात्रा आरंभ की। नगर के बाहर ज्यों ही मैं उसे लेकर एक तीव्र वायु तरंग पर सवार हुआ, त्यों ही वह मेरे चुंगल से छूटकर न जाने कहाँ गायब हो गया। इन पाँच दिनों में मैंने सारा ब्रह्मांड छान डाला, पर उसकी कहीं पता नहीं मिली। इम्पोर्टेंट था और ये बहुत इंपॉर्टेंट था क्वेश्चन। अभी है धर्मराज ने नर्क में किन किन लोगों के आने की पुष्टि की है, उन लोगों ने क्या क्या अनियमितताएं की थी। धर्म तो देखिए ये भी रहेगा, ये भी इम्पोर्टेंट है। अब ये भोलाराम की पारिवारिक स्थिति पर प्रकाश डालिए, ये एक बार क्वेश्चन मुझे देखने को मिला था, आया हुआ था, तो हम इसको भी छोड़ नहीं सकते हैं। भोलाराम ने दरख्वास्तें को भेजी थी पर उन पर वजन नहीं रखा था, इसलिए कहीं उड़ तो गई होगी। वह तो अभी दफ्तर के बाबू ने ऐसा कहने का क्या आशय बताया था, तो इस रिश्वतखोर की बात कर रहे हैं तो एक्चुअल में ये छोड़ दीजिए, ये नहीं पढ़ने से भी होगा, छोड़ सकते हैं। चपरासी नारद को क्या सलाह दिया था, तो ये इम्पोर्टेंट रहेगा। चपरासी नारद को क्या सलाह दिया था। बड़े साहब ने नारद को भोलाराम के पेंशन केस के बारे में क्या बताया था, तो ये नहीं चाहिए, ये हम आराम से छोड़ सकते हैं एग्जाम में, final exam के लिए। भोलाराम का जीव नामक व्यंग्यात्मक कहानी समाज में फैले भ्रष्टाचार रिश्वतखोरी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, मतलब मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन कहा जाए तो ये है, तो इसको आपको पढ़ना है। अब आशय स्पष्ट पे देख, आशय स्पष्ट में बहुत इंपॉर्टेंट मैं दूंगा। ये वाला क्वेश्चन जो था ये हमें कोई ज़रूरत नहीं है, हाँ ये बहुत ज़रूरी है। यह भी एक मंदिर है, यहाँ भी दान पुण्य करना पड़ता है। जैसे मंदिर में हम फल पूजा यानी फूल फल पूजा आदि करके भगवान को प्रसन्न करते हैं, ठीक इस प्रकार सरकारी अफसर के कहने का आशय यही बनता है कि काम हासिल करने के लिए रिश्वत देना पड़ेगा, तो ज़रूरी है। नीचे दिए गए समासों के भेद लिखिए, ये जरूर समास के भेद लिख लेना चाहिए। जिस तरह पहला क्वेश्चन था खान पान, ये आप कर भी सकते हैं, नहीं तो मैं एक्स्ट्रा ग्रामर दे दूंगा, वहाँ से आप कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे मैं खुद दे दूंगा। अब वर्ड मीनिंग ज़रूर पढ़िएगा, तो कोई बात नहीं, ये सब छोड़ दीजिए, मैं आपको दे।